दोस्तों USB कॉंडम अब एक समय में बहुत जादा पॉपलर हो रहा है लेकिन इसके नाम से ये अंतरचा लगाना कि ये आपके परसनल से भी परसनल लाइफ में इंटरफियर करने वाला है तो आप ये गलत समझ रहे हैं नमस्ते दोस्तों मिर्याना मैं शुकम और आप देखने हैं टेकरी आप भी ट्रेवल कर रहे हूँ आप रास्ते में हो या फिर आपके साथ आपका चार्जर नहीं है आपके साथ आपका चार्जिंग केबल भी नहीं है और वहाँ पर आपको एक USB चार्जिंग पॉइंट तिक कर सकते हैं तो हमें बहुत कोशी होती है कि हमार डिवाइस वाँ से चार्ज हो जाएगा अगर अभी आप वीडियो देखने का दौरान ऐसा कर रहे हैं किसी पुब्लिक प्लेस पे आप अपने फोन को या फिर अपने किसी भी एलेक्रोनिक गैजट को पुब्लिक यूएसपी चार्ज कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट कर दें और साथ ही कर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें मैं आपको एक बहुत सिंपल बतानी कोश्च करता हूँ आप यह समझ लेज़े कि आपको बस यह वाला पॉइंट दिखता है आप इसके पीछे क्या हो रह हुआ है या फिर क्या जुड़ा हुआ है इसके पीछ को भी बैठा हुआ है एक कनेक्शन लेके तो आपको बोशिच नहीं बता आपको बस यह पॉइंट दिखता है और आप वहां पर अपना चार्जिंग केबल लगा भी रहता है तो आप वहां से अपने फोन को चार्ज कर पर और इसके पीछे कोई हैकर अपने लेप्टॉप से इसको कनेक्ट किया हुआ है तो हो सकता है कि आपके फोन में वह कोई भी माल्वियर टॉल कर दें तो हो सकता है कि आपका फोन फिर हैक हो जाए और काम करना बंद कर दें तो आपकी सोच रहोंगे किस भी पब्लिक प्ल हलचल से भड़ा हुआ होगा तो ऐसी गलती वो नहीं करेगा कि वो खुद नजर में आए इसके पीछे जाके अपने करें तो वो क्या करता है कि इस पॉइंट पे अपना एक चार्जिंग केबल भी छोड़ देता है जो कि आपका एक नॉर्मल यूएसपी केबल नहीं होता है जिसे चार्ज करने के बाद सायथ आपका डेटा उसके पास चला जाए तो ऐसी कलती हम लोग करते हैं या फिर हमने आपको पे करने के बाद ही आपका कोई भी डिवाइस या कोई भी गैजट या फिर आपको कोई भी सिस्टम उसके कैप्चर से निकलता था तो ऐसा ही आपके फोने भी हो सकता है कि आपके फोन के अंदर मालवर इस्ट्रॉल कर दिया जाए और आपका फोन काम करना बंद कर दे और फिर आपको एक निशित अमाउंट आपके फोन पर दी जाए कि आप इसको पे करेंगे तो ही आपका फोन फिर से चालू हो पाएगा तो ऐसे में ही काम आता है आपका यूएसपी कॉन्डम यह एक्चल में आपका एक डेटा ब्लॉकर है अगर आप यूएसपी पिन क देखेंगे तो उसमें आपको चार पिन दिखेगा जिसमें कि दो आपका डेटा के लिए होता है और दो आपका पावर सप्लाई के लिए होता है तो यह जो भी डेटा ब्लॉकर है आपको नाम से समझ में आ रहा होगा यह जो दो पिन होता है उसको यह एक्चल में ब्लॉक क इधर से इधर नहीं जा सके, लेकिन जो भी पावर है आपका, वो पावर इसमे सप्लाई होता रहे, तो ये बात बहुत छोटी सी थी, मुझे लगा कि मुझे आपको बताना चाहिए था, और आपको अगर ये परचेश करना है, तो आप किसी भी ऑनलाइन साइट पे जाके, मै अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो आप लिए लाइक कर दें, शेयर कर दें और इस चनल को सब्स्राइब कर लें, थैंक्यू